स्वागतम।
प्रधानमंत्री नरेंद्र मोदी ने वीडियो कॉन्फ्रेंसिंग के माध्यम से अमृत भारत स्टेशन योजना के अंतर्गत इकतालीस हजार करोड़ रुपए की लागत से देश भर के पाँच सौ चौवन रेलवे स्टेशनों के शिलान्यास और 1500 ओवरब्रिज अंडरब्रिज का शिलान्यास, उद्घाटन व राष्ट्र को समर्पण किया।
हमारे आदरणीय प्रधानमंत्री जी का हार्दिक अभिनंदन एवं स्वागत है। इस कार्यक्रम में वीडियो कॉन्फ्रेंसिंग से जुड़े सभी लोगों से अनुरोध है कि करतल ध्वनि से माननीय प्रधानमंत्री जी का स्वागत करें। और अंडरपास का शिलान्यास एवं राष्ट्र को समर्पण प्रधानमंत्री जी करने जा रहे हैं।
इनमें से उत्तर प्रदेश के तिहत्तर स्टेशनों अमृत भारत स्टेशन योजना के अंतर्गत का शिलान्यास, गोमती नगर स्टेशन का राष्ट्र को समर्पण और दो सौ सड़सठ आरओबी आरयूबी भी सम्मिलित हैं।
इस अभूतपूर्व और ऐतिहासिक कार्यक्रम का शुभारंभ करने के
स्टार्ट हो गई।
प्रयागराज मंडल के नैनी मानिकपुर खंड के अंतर्गत इरादतगंज एवं लिंक जंक्शन के मध्य अंडरपास संख्या चार सौ उनतीस पर आयोजित स्थानीय कार्यक्रम में मुख्य अतिथि प्रोफेसर रीता बहुगुणा जोशी उपस्थित रही।
2014 में रेलवे के पुल और अंडरपास यानी आरओबी आरयूबी धीमी गति से बनते थे। वर्ष में मात्र 415 की औसत थी।
उन्होंने बताया कि वर्तमान सरकार में रेलवे हो या सड़कें हो, सभी का वृहद रूप से विकास हो रहा है और इस विकास का फायदा सीधे आम जनता को मिल रहा है।
कितने स्थान पर कार्यक्रम हो रहा है, अगर गवर्नर वगैरह पहुंचे हैं, मंत्री पहुंचे, उसकी कुछ जानकारी है तो बगैर
मंत्री जी से विनम्र निवेदन है कि आज के इस ऐतिहासिक अवसर पर अपने उद्बोधन से हम सभी का मार्गदर्शन करें।
उन्होंने ये भी बताया कि प्रयागराज मंडल का गाजियाबाद से पंडित दीनदयाल उपाध्याय खंड भारतीय रेल के सबसे महत्वपूर्ण खंडों में से एक है और इस पर गाड़ियों का संचालन 130 किलोमीटर प्रति घंटे की अधिकतम रफ्तार पर किया जाता है, जिसे 160 किलोमीटर प्रति घंटे की अधिकतम रफ्तार पर किए जाने हेतु बहुत से कार्य चल रहे हैं।
नए भारत की नई कार्य संस्कृति का प्रतीक है।
इस बढ़ती हुई गति के लिए यह आवश्यक है कि सड़क उपयोगकर्ताओं के लिए संरक्षा का पूरा ध्यान रखा जाए।
अभी से जिस स्केल पर काम होना शुरू हो गया है, जिस स्पीड पर काम होना शुरू हो गया है, वो सबको हैरत में डालने वाला है।
इसके लिए हर लेवल क्रॉसिंग के स्थान पर रोड ओवर ब्रिज या अंडरपास का निर्माण कराया जा रहा है, जिससे आम जनता को भी सहूलियत हो और ट्रेनों को भी रफ्तार मिल सके।
कुछ दिन पहले मैंने जम्मू से एक साथ आईआईटी, आईआईएम जैसे दर्जनों बड़े शिक्षण संस्थाओं का लोकार्पण।
उन्होंने बताया कि उनके क्षेत्र में मेजा, करछना सहित कुल छह स्थानों पर रोड ओवर ब्रिज अंडरपास का आज प्रधानमंत्री द्वारा लोकार्पण किया गया है। इसी क्रम में प्रयागराज मंडल के लगभग 1500 करोड़ रुपए की लागत वाले 10 स्टेशनों एवं पैंसठ आरओबी-आरयूबी को मिलाकर उत्तर मध्य रेलवे के कुल 27 स्टेशनों और एक सौ नवासी आरओबी-आरयूबी का शिलान्यास, उद्घाटन, राष्ट्र को समर्पण भी किया गया।
कल ही मैंने राजकोट से एक साथ पांच एम्स और अनेक मेडिकल संस्थानों का लोकार्पण किया।
अमृत भारत स्टेशन योजना के अंतर्गत आगामी 50 वर्षों तक को ध्यान में रखते हुए कार्य किए जाएंगे।
और अब आज का ये कार्यक्रम है, आज 27 राज्यों के
इस योजना के तहत प्रयागराज मंडल के सोनभद्र दस दशमलव चार शून्य करोड़ रुपये, चुनार उन्नीस दशमलव शून्य नौ करोड़ रुपये, मिर्जापुर चौंतीस दशमलव दो पाँच करोड़ रुपये, मानिकपुर सत्ताईस दशमलव सात तीन करोड़ रुपये, गोविंदपुरी इक्कीस दशमलव एक चार करोड़ रुपये, कानपुर अनवरगंज सोलह दशमलव तीन करोड़ रुपये, मैनपुरी आठ दशमलव छह करोड़ रुपये, शिकोहाबाद बारह दशमलव सात करोड़ रुपये, फिरोजाबाद चौदह दशमलव पाँच चार करोड़ रुपये, खुर्जा अठारह दशमलव एक शून्य करोड़ रुपये सम्मिलित हैं।
करीब 300 से अधिक जिलों में साढ़े पांच सौ से ज्यादा रेलवे स्टेशनों के कायाकल्प का शिलान्यास हुआ है। आज यूपी के जिस गोमती नगर रेलवे स्टेशन का लोकार्पण हुआ है, वो वाकई कमाल का दिखता है। इसके अलावा आज 1500 से ज्यादा रोड, ओवरब्रिज, अंडरपास।